हेलो दोस्तों आज मैं कुकीज बनाने जा रही हूं सबसे पहले एक बाउल ले लेना है और उसमें मैं एड़ करी हूं एक कप बटर और बटर में एड़ करूंगी पीशी हुई चीनी और इन दोनों को मिक्स करना है अच्छे से फेट लेना है जब तक यह इस तरह से फ्लफी ना हो जाए और इसमें एड़ कर रहे हूं वनिला एसेंस एक चम्मच इसे भी मिक्स कर लेना है और अब मैं इसमें एड़ कर रही हूं दो अंडे इन सब को मिक्स कर लेना है इसको मिक्स करने के लिए थोड़ा सा इस पीड में हाथ चलाना है अब मैं एड़ कर रही हूं इसमें एक अब मैदा इसका एड़ तयार कर लेना है और मैं बना रही हूं वालनेट का अब मैं कुकीज बना लेती हूं मैंने बहुत बड़े साइस के निए बनाये हैं कोई इस तरह से और आप इसमें लगा लूंगे वालनेट और एके करके शारे को बीज बना लूंगे कुकीज बनाने के बाद अब इन्हें बेक कर लेना है 180 डिग्री पे 15 मिनट के लिए एक बाद चेक करना है अगर नहीं बेक होए तो 5 मिनट के लिए और रख सकते हैं यह में 5 मिनट के लिए और रख सकते हैं यह में 5 मिनट के लिए और रख सकते हैं यह हमारे कुकीज बेक होगे हैं अब इन्हें में 10-15 मिनट के लिए रख सकते हैं मैं दूसरे कुकीज बना रही हूं और उसमें लगाने हैं बदाम और इन्हें भी 15 मिनट के लिए बेक करना है बेक होने के बाद इन्हें एकदम से डब्बे में नहीं रखना है आदे घंटे के लिए छोड़ना है उसके बाद क्रिश्पी हो जाएंगे तो इन्हें टाइट कंटेनर में रखने हैं यह देखे बहुत ही टेस्टी बने हैं तो दोस्तो आप ही ट्राय करना पर दोस्तो आप है